हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं आप, आपके लिए दो बड़ी अपडेट। इसमें से पहली अपडेट है इलेक्ट्रिफिकेशन से संबंधित और दूसरी है समस्तीपुर दरभंगा जयनगर रेल लाइन पर हो रहे ट्रेनों की स्पीड को बढ़ाने के लिए प्रयासों के बारे में। पूरी डिटेल्स बताऊंगा आपको दोनों अपडेट के बारे में। इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, मेरा आपसे आग्रह है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर करें, वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और कमेंट करके बताएं कि ये रेलवे के ये प्रयास आपको कैसे लग रहे हैं। दोस्तों, आपको पता ही होगा समस्तीपुर दरभंगा जयनगर रेल लाइन पर इलेक्ट्रिफिकेशन का काम चल रहा है। सबसे इसके दो फेज हैं, पहला फेज है दरभंगा से जयनगर और दूसरा फेज है समस्तीपुर से दरभंगा। तो दोस्तों, दूसरा पहला जो फेज मैंने बताया दरभंगा से जयनगर, उस पर इलेक्ट्रिफिकेशन पूरे अपने जोरों पे है। मैंने आपको ग्राउंड रियलिटी की वीडियो भी मैं ला चुका हूं, जिसमें आपने देखा होगा कि दर, दरभंगा रेलवे स्टेशन को छोड़ सभी रेलवे स्टेशनों पे इलेक्ट्रिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों, अब उससे भी आगे की अपडेट आई है, दरभंगा रेलवे स्टेशन पे भी पोल्स गाड़े जा चुके हैं, बस पोल्स के ऊपर वायर लगाना बाकी रह गया है। वह भी रेलवे के द्वारा बताया गया है कि आने वाले पंद्रह से बीस दिनों में ये सभी काम दरभंगा रेलवे स्टेशन पर कंप्लीट हो जाएंगे। और दोस्तों, इसको लेकर कुछ मीडिया रिपोर्ट्स भी आई हैं और कुछ रेलवे के अधिकारियों के बयान भी आए हैं। रेलवे के अधिकारियों या मीडिया रिपोर्ट्स आई हैं, उन सभी को मिला के एक बात कही जाए तो सभी ने एक ही बात कही है कि आने वाले मार्च के महीने में सीआरएस हो जाएगा। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि इस वर्ष की शुरुआत में छः जनवरी को चुना गया था सीआरएस की डेट। बोला गया था कि इलेक्ट्रिफिकेशन का काम सारा कंप्लीट हो चुका है, हम 6 जनवरी को इलेक्ट्रिक ट्रेन चलाएंगे, लेकिन काम कंप्लीट हुआ नहीं था तो सीआरएस की डेट आगे बढ़ा दी गई। अब इसको लेकर अनुमान जताया जा रहा है कि ये मार्च तक कंप्लीट हो जाएगा सीआरएस, उसके बाद आपको अप्रैल में इलेक्ट्रिक ट्रेन देखने को मिलेगी। दोस्तों, और दूसरी जो सबसे बड़ी अपडेट है वो ट्रेनों की स्पीड से है। दोस्तों, हाल ही में कुछ दिनों पहले आपने रेलवे की एक नोटिफिकेशन देखी थी और मैंने भी उसके रिलेटेड वीडियो बनाई थी कि दरभंगा रेलखंड पर ट्रेनों की स्पीड 80 से बढ़ा के 100 किलोमीटर पर आवर कर दी गई है। दोस्तों, ये जो 100 किलोमीटर पर आवर की गई थी, इसे ट्रेनों के नीचे ब्लास्ट को कुछ रिप्लेसमेंट किया गया था, बहुत सारे बदलाव किए गए थे, जिसके कारण ट्रेनों की स्पीड को बढ़ाई गई थी। दोस्तों, इलेक्ट्रिक ट्रेनें जब चलेंगी तो एक बहुत बड़ी नीड आती है, वह है पटरियों को चेंज करने की। अभी जो पटरियाँ यूज की जा रही हैं समस्तीपुर से जयनगर तक की रेल लाइनों पर, वह है शॉर्ट वेटेड रेल लाइन। ये रेल लाइन जो होती हैं ये डीजल इंजन को तो सहन कर पाती है, लेकिन इलेक्ट्रिक इंजन जो वजन में डीजल इंजन से बहुत ज़्यादा होते हैं उन्हें सहन नहीं कर पाती है। इस कारण से इन ये जो रेल लाइन है समस्तीपुर दरभंगा जयरा जयनगर रेल लाइन, उसमें से पहला फेज दरभंगा जयनगर रेल लाइन है, इस पर पटरियों को बदलने का काम भी शुरू हो चुका है। अब यहाँ पे high high weighted rail line लगाई जाएंगी जो इलेक्ट्रिक इंजन के वेट को बर्दाश्त कर पाएंगी। और दोस्तों, जब ये रेल लाइन्स लग जाएंगी तब ट्रेनों की स्पीड जो चेक की जाएगी वो 130 किलोमीटर पर आवर की होगी। जो मीडिया रिपोर्ट्स आई है उस मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ। इसके रिलेटेड भी रेलवे ने काम शुरू कर दिया है और ये भी मार्च तक कंप्लीट हो जाने की पूरी पूरी उम्मीद है। तो कुल मिला के यदि मैं एक बात कहूँ कि हमें कब से इलेक्ट्रिक ट्रेन देखने को मिल सकती है, तो वह है आने वाला अप्रैल से मई का महीना, यानी अप्रैल से मई तक हम ज़रूर देख पाएंगे कि दरभंगा से जयनगर तक की ट्रेनों में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव लगे होंगे। ये इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव वैसे पैसेंजर ट्रेन में ही हमें देखने को मिलेंगे। लॉन्ग रूटेड ट्रेन जैसे कि गरीब रथ, स्वतंत्रता सेनानी, इन ट्रेनों में नहीं नजर आएंगे क्योंकि इनमें दोबारा लोकोमोटिव चेंज करने की ज़रूरत पड़ जाएगी। तो दोस्तों यही सारी आज की अपडेट थी। कैसी लगी आज का आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों आपको कुछ सुझाव या शिकायत हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक जुड़े रहे हमारे साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।